बट मैं आपको ऐसे एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिसमें आप अपने ईमेल, अपने Gmail में अपने ईमेल को साइज़ के अकॉर्डिंग फ़िल्टर कर सकते हैं और उसके बाद देख सकते हैं अगर आपके काम की नहीं है तो आप उसको डिलीट कर सकते हैं। हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरी इस वीडियो में। और यहाँ पे मैं आपको सिखाता हूँ ऑफिस से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक जो आपके काम को बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव और फास्ट बनाती हैं। और मैंने अपने इस चैनल पे तीन कोर्स भी लॉन्च करने का आप लोगों से वादा किया है। बहुत जल्द मैं लॉन्च करने वाला हूँ, जिसमें आपको अगर बैक ऑफिस में काम करना है तो उससे रिलेटेड सारा प्रैक्टिकल नॉलेज आप लोग सीख के काम भी कर सकते हैं। और अगर आपको एम आई एस में काम करना है जिसमें एडवांस फॉर्मूले वगैरह, उसका पूरा प्रैक्टिकल नॉलेज सीख के आप कहीं भी काम कर सकते हैं। और लास्ट में ग्राफिक डिज़ाइनिंग। अब चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पे। आज का टॉपिक है कि अगर आपका ईमेल बॉक्स फुल हो गया है, या कई लोग प्रॉब्लम फेस करते हैं कि उनका ईमेल बॉक्स फुल हो जाता है क्योंकि पंद्रह जी बी का स्पेस होता है और आजकल की डेट में सभी का कुछ ना कुछ टाइम बाद फुल हो जाता है। तो उस केस में क्या करते हैं कि शायद ही कोई स्टोरेज और परचेस करता होगा Gmail से। उस केस में नाइन्टी नाइन परसेंट लोग हम यही करते हैं कि जो हमारी अननेसेसरी की अनवांटेड ईमेल्स होती हैं, हैवी ईमेल्स, उनको डिलीट करते हैं। बट ईमेल में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं होता कि आप फ़िल्टर लगा लो कि पाँच एम बी की मेल फ़िल्टर हो जाए या पच्चीस एम बी की मेल फ़िल्टर हो जाए या सौ एम बी की मेल फ़िल्टर हो जाए। बट मैं आपको ऐसे एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिसमें आप अपने ईमेल, अपने Gmail में अपने ईमेल को साइज़ के अकॉर्डिंग फ़िल्टर कर सकते हैं और उसके बाद देख सकते हैं अगर आपके काम की नहीं है तो आप उसको डिलीट कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं, मैं आपको एक ट्रायल चार्ट दिखा देता हूँ कि अगर आपको पाँच एम बी तक की ईमेल फ़िल्टर करनी है, यानी अबव पाँच एम बी, पाँच एम बी से ज़्यादा हो, पाँच एम बी से कम ना हो, तो आपको जो Gmail का सर्च बॉक्स होता है वहाँ पे साइज़ लिख के five six time zero enter करना है और आपकी जो भी फाइव एम बी से ऊपर की मेल होगी वो आपको फ़िल्टर करके दिखा देगा। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ फॉर द एग्ज़ाम्पल, मैंने इसको क्या किया कि मैं आपको लिख के ही दिखा देता हूँ साइज, और मेरा ये Gmail का अकाउंट है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ साइज और डबल बिंदियाँ लगा दी मैंने, five one two three four five six, enter कर दिया। ठीक है, आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी यहाँ पे दिखा रहा है। अब पाँच एम बी से मेरे को ज़्यादा करनी है तो मैं यहीं पे एक फाइव के आगे टू लगा दूँगा, ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। और मैं सर्च करता हूँ, अब यहाँ पे जो भी ईमेल फ़िल्टर हुई है वो ट्वेंटी फाइव एम बी के ऊपर है, अबव है। आप कोई भी मेल खोल के देखोगे, जैसे मैं अगर इसको ही खोल के दिखा दूँ फॉर the example के लिए, तो इसका जो साइज़ है टोटल मेल का ये ट्वेंटी फाइव एम बी से ऊपर होगा। आप देख सकते हो कि ये उन्नीस एम बी का फ़ाइल जो की है, लेकिन इसके अंदर और भी नीचे फ़ाइल है, जैसे कि आप इसके अंदर ये देख सकते हो, तो उन्नीस उन्नीस ये ट्वेंटी फाइव एम बी के ऊपर हो गया। तो कहने का मतलब ये है कि आपको डिलीट करना है तो आप ऐसे परेशान हो जाओगे, लेकिन अगर आप साइज़ के अकॉर्डिंग फ़िल्टर लगा लो, उसके बाद आप आराम से जो देख सकते हो कौन सा आपको चाहिए कौन सा नहीं चाहिए। और अगर आपको वन हंड्रेड एम बी यानी कि हंड्रेड एम बी से ऊपर का करना है तो वन करके आपको दो ज़ीरो ऐड कर देनी, यानी कि वन फिर ये एट टाइम ज़ीरो करके एंटर कर देना है। तो मैं आप देख सकते हो यहाँ पे ऐसे मेरे पास कोई मेल नहीं है जो वन हंड्रेड एम बी के ऊपर हो। तो ये था छोटी सी ट्रिक, आशा करता हूँ कि आप लोगों के काम आएगी। और बस ऐसे ही आप फ़िल्टर करके डिलीट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आपको अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब एंड जुड़े रहिए मेरे साथ। मैं आपको ऐसी छोटी छोटी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपका डेली रूटीन में जो भी काम होता है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगा और इफ़ेक्टिव तरीके से होगा। Thank you very much.